This is lecture number 42. आज हमारे पास Writing Skills में सेल्फ राइटिंग का पार्ट है और प्रीवियस लेक्चर में हमने पंक्चुएशन साइंस के बारे में पढ़ा था। Now let's begin our today's lecture. आज हमारे पास एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि कंपोजिशन के सेक्शन में फॉल करता है, यानी सेल्फ राइटिंग के, और इसमें है Invitations और Replies। Invitations यानी अ, ऐसे लेटर्स जिनके ज़रिए आप किसी भी शख्स को किसी फंक्शन में इनवाइट कर सकते हैं, और Replies यानी उनके जवाब में जो आप लेटर लिखते हैं उनको Replies कहते हैं। तो आज हम, आज के लेक्चर में हम ये चीज़ें देखेंगे। सो, सबसे पहले हमारे पास है Invitations। और Invitations क्या होते हैं? Invitations एस आम तौर पर प्रिंटेड कार्ड्स होते हैं जिनके ज़रिए हम, अ, अपने जो गेस्ट्स वगैरह होते हैं यानी मेहमान होते हैं उनको, अ, कुछ ओकेजन्स पर, ख़ास ओकेजन्स पर, मौक़ों पर, जैसे कि wedding, birthday, anniversary, house warming etcetera, या इनाग्रेशन मतलब इफ्तिताह, अ, किसी शॉप या factory का, तो इन मौक़ों पर हम, अ, अपने गेस्ट वगैरह को इनवाइट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ऐसे कार्ड्स को हम या लेटर्स को हम Invitations कहते हैं। उसके बाद invitation की दो टाइप्स होती हैं, एक फॉर्मल invitation और दूसरा इनफॉर्मल invitation। फॉर्मल invitation वो होती हैं जो हम ऑफिसेज वगैरह के लिए या अपने जो कोलीग्स होते हैं उनके लिए इस्तेमाल करते हैं, और इनफॉर्मल invitation वो होती हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं अपने फ्रेंड्स वगैरह के लिए, अपने फैमिली वगैरह के लिए। और Invitations जो हैं वो दो तरीके से हम लिख सकते हैं, एक या तो हम कार्ड्स की फॉर्म में प्रिंट उनको करवा लें या फिर उनको लेटर्स की फॉर्म में लिख कर सेंड कर दें। अब हम देखते हैं कि invitation के, अ, क्या Components होते हैं, यानी क्या हिस्से होते हैं। एक invitation जो होता है उसमें complete information होगी और वो इन, अ, क्वेश्चंस के आंसर्स करेगा कि कौन इनवाइट कर रहा है, किसको इनवाइट कर रहा है, कब इनवाइट कर रहा है, कहाँ पर इनवाइट कर रहा है और किस लिए और किस time पर इनवाइट कर रहा है। और invitation के जो Components होते हैं यानी जो पार्ट्स होते हैं वो ये होते हैं, सबसे पहले Occasion, किस मौके के लिए इनवाइट किया जा रहा है, और उसके बाद Invitee का Name यानी जिसको इनवाइट किया जा रहा है उसका Name, और उसके बाद host का Name यानी जो इनवाइट कर रहा है उसका Name आएगा, उसके बाद Date, जिस दिन जिस Date, अ, के लिए invitation दी जा रही है, उसके बाद, अ, time, जिस वक्त पर invitation दी जा रही है, उसके बाद venue, जिस जगह पर invitation दी जा रही है, और उसके बाद, अ, अगर, अ, उस ओकेजन में, उस ख़ास सेरेमनी में, तकरीब में कोई chief guest हैं, कोई मेहमान खुसूसी हैं, और उनके भी आप नाम लिख सकते हैं। Now let's see कि एक फॉर्मल invitation की क्या, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, खूबियाँ होती हैं। अब, अ, फॉर्मल Invitations दो पार्ट्स में डिवाइडेड हैं, एक वो जो कि ज़्यादा Invitees के लिए होती हैं और दूसरे वो जो कि सिर्फ एक Invitee के लिए हैं। तो सबसे पहले, अ, वो Invitations जो कि ज़्यादा Invitees के लिए होते हैं उनमें, अ, वो नॉर्मली थर्ड पर्सन में लिखी जाती हैं। थर्ड पर्सन का मतलब आप वहाँ पर आई, वी ये वाले वर्ड्स इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि आप ही यानी थर्ड पर्सन के लिहाज से आप वो invitation लिखेंगे।
और उसके बाद अगर कोई वीआईपी यानी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन है, उसका जो नेम होगा वो बड़ा प्रोमिनेंट करके लिखा जाएगा, नुमायाँ करके लिखा जाएगा। और Invitee का जो नेम होगा वो इंक्लूड नहीं होगा अगर Invitees ज़्यादा हैं। अगर एक है तो उस केस में उसका नेम लिखा जाएगा। और एड्रेसी यानी जिसको Invitation लिखा जा रहा है उसका जो एड्रेस होगा वो इन्वेलप के ऊपर लिखा जाएगा बस। और जो Invitations होंगे वो सिंपल प्रेजेंट टेंस में लिखा जाएगा। और इसके अलावा जो डेट होगी वो नहीं लिखी जाएगी। और इसके अलावा host यानी जो मेज़बान है, जो इनवाइट कर रहा है, वो उसका सिग्नेचर भी मौजूद नहीं होगा Invitation में। और RSVP जो कि एक French अब्रिविएशन है जिसका मतलब होता है प्लीज़ रिप्लाई, ये जो होता है ये Invitation के लेफ़्ट साइड पर नीचे यानी बिलो लिखा जाता है और उसमें नेम होता है, एड्रेस होता है और host का फ़ोन नंबर होता है। और जो Invitation होता है वो बॉक्स में डाल दिया जाता है, आप उसको इन पर्सन उसको पहुंचा सकते हैं। और इसमें वर्ड लिमिट भी होती है और आपका जो Invitation होगा वो नॉर्मली 50 वर्ड से ज़्यादा वर्ड्स पर मुश्तमिल नहीं होना चाहिए। और अगर जो Invitation है वो सिर्फ एक पर्सन के लिए है तो उसमें उस पर्सन का नेम लाजमी शामिल किया जाएगा। और फॉर्मल Invitation का जो फॉर्मेट होता है यानी जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, सबसे पहले host का नेम मौजूद होगा यानी जो इनवाइट कर रहा है उसका नेम, और उसके बाद स्टैंडर्ड एक्सप्रेशंस होंगे यानी वो एक्सप्रेशंस यानी वो जुमले जो कि आप इनवाइट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और वो कुछ जुमले यहाँ पर गिवन है, जैसे आ, किसी पर्सन का नेम यानी host का नेम और उसके बाद लिख लिख दिया जा लिखा जा सकता है request the pleasure of your company, और इसी तरह solicit your gracious presence, cordially invite you to, cordially request the honour of your presence, invite you to, request request your benign presence, seek the pleasure of your presence. तो ये कुछ फ्रेजेस हैं, कुछ एक्सप्रेशंस हैं स्टैंडर्ड जो कि Invitations के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। और इसके अलावा जो Invitation का पर्पस होगा वो बाद में लिखा जाएगा, यानी किस के लिए आप इनवाइट कर रहे हैं, birthday के लिए कर रहे हैं, किसी मैरिज सेरेमनी के लिए आप कर रहे हैं, किसी चीज़ की inauguration के लिए कर रहे हैं, या किसी ख़ास दिन की सेलिब्रेशन के लिए कर रहे हैं। और उसके बाद ऑनरी का नेम लिखा जाएगा अगर वहाँ पर कोई है, मिसाल के तौर पर जिस पर्सन के ऑनर में आप वो Invitation दे रहे हैं, जैसे birthday पर्सन हो गया, कोई ब्राइड हो गई, कोई ग्रूम हो गया एटसेट्रा। और उसके बाद फिर आप डे लिखेंगे, उसके बाद डेट लिखेंगे और उसके बाद आप टाइम लिखेंगे जो भी आपकी सेरेमनी होगी उसकी Invitation में। और लास्ट पर आप जो host होगा यानी जो इनवाइट करने वाला होगा उसका एड्रेस गिवन होगा और उसके बाद उसका टेलीफोन नंबर वगैरह गिवन होंगे।
और एग्जाम्पल हमारे पास ये सबसे पहले host का नेम आ रहा है Mr and Mrs V A Paul. और पहले आपको बता दिया गया है कि जो फॉर्मल Invitations होते हैं उसमें आई और वी जैसे वर्ड्स इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि वो फर्स्ट पर्सन में चला जाएगा, और जो फॉर्मल Invitations होते हैं वो नॉर्मली थर्ड पर्सन में लिखे जाते हैं। तो इस थर्ड पर्सन में तभी Invitation होगा जब आप अपना भी नेम इस्तेमाल करेंगे बजाय आई और वी इस्तेमाल करने के। तो यहाँ पर सबसे पहले host का नेम है Mr and Mrs V A Paul, और उसके बाद एक स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है जिसके जो इनवाइट करने के लिए इस्तेमाल होता है रिक्वेस्ट द प्लेजर, और उसके बाद Invitee का नेम है जैसे कि फॉर्मेट में बताया गया था मिस्टर के गोपालन्स कंपनी एट डिनर। उसके बाद सेरेमनी बताई जा रही है जिस चीज़ पर इनवाइट किया जा रहा है एट डिनर, और उसके बाद फिर डे है, देन डेट, और उसके बाद time on Friday that is day, उसके बाद 14 July that is date, and next comes time at eight o'clock. So यहाँ तक हो जाएगा Mr and Mrs V A Paul request the pleasure of Mr K Gopalan's company at dinner on Friday 14 July at eight o'clock. और उसके बाद host का एड्रेस वगैरह होगा 18 Peters Road Chennai 600 014। So that's how we can write some invitations to invite our guests on some ceremony. Our lecture ends here. Next lecture में हम ये देखेंगे कि जो इनफॉर्मल Invitations होती हैं वो कौन सी होती हैं और हम उनको कैसे Replies या रिप्लाई कर सकते हैं। So that's all for today's lecture. और आज हमने Invitation के बारे में पढ़ा कि Invitation क्या होती है, उसके बाद हमने Invitation की टाइप्स देखी, दो टाइप्स होती हैं फॉर्मल एंड इनफॉर्मल Invitations। और उसके बाद हमने Invitations के पार्ट्स देखे यानी Components देखे, और उसके बाद हमने उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स देखी, और उसके बाद हमने उसका फॉर्मेट देखा है, और लास्ट पर हमने एक एग्जाम्पल देखी। So that's all for today. I will see you in the next lecture. Till then, अल्लाह हाफिज़।